मित्रों चे मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चे मातादी जरूर लिखें मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगी मित्रों वर्स 2022 में सावन सिवरात्री कब है और क्यों मनाई जाती है पूजा विधी पूजा का सुब महुरत और पूजन सामागरी क्या है जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेश्ट आई की अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब न करेंगे और जादे से जादे सेर करेंगे मित्रों हिंदु धर्म में सावन के महीने का विशेस महत्व है इस महीने में भगवान सिव की पूजा अराधना की जाती है सावन के महीने में सबसे ज्यादा महत्व इस महीने में आने वाले सोमवार और सिवरात्री का अत्यधिक हो से जानास हैा का मंसिक सीव रात्री ឦ मास के चतूर्थी तिधि को मनाई जती है सावन के महीने में भगवान भोले नात की आरद्ना करनी से सुक्सान्ति व सम्रिध्धी की प्राप्ति होती है माननेता है कि इस महिने में जू व्यक्ति भगवाण सिव की पूजा वसोमवार ब्रत रखता है उसकी सभी मनुकामनाइद पूरी होती है सवभाग्यवती महिलाएं अपने पुत्र और पती की लंबी आयू और परिवार की सुकसान्ती के लिए ब्रत रखती हैं तो वहीं कुमारी कन्याएं सावन के इस माह में सुयोग्यवर की प्राक्ती के लिए ब्रत रखती हैं और भगवान भोले नात की पूजा व अर्चना करती हैं मित्रों अब सामन सीवरात्री के दिन शीव पूजन करने की बिधी को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है सामन सीवरात्री पर प्रातह काल उटकर नित्य क्रिया से निब्रित होकर अपने पूजा घर को गंगा जल से पभित्र करें और सीव जी की प्रतिमाय स्थापित करें इसके बाद भगवान सीव को सफेद जंदन गंगा जल गाय का दूद बेल पत्र समी पत्र भांग और सफेद फूल अर्पित करें इसके साथ ही माता पार्वती को अच्छत फूल धूब फल सुहाक का सामान आदि करें फिर सीव चालिशा और कथा का पाठ करें इसके बाद आर्थी करें मित्रों अब आपको बता दे कि वर्स 2022 में सामन सीवरात्री 26 जुलाई 2022 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी निशित काल में पूजा करने का सुब मुहुर्थ शुरू होगा 27 जुलाई 2022 दिन मिनट से और निशित काल में पूजा समाप्त होगा 27 जुलाई 2022 को दिन बुद्धवार सुबा 12 बचकर 49 मिनट पर ब्रत पारण कारने का सुब मुहुर्थ है 27 जुलाई 2022 को सुबा 5 बचकर 41 मिनट से लेकर दो पहर 3 बचकर 52 मिनट तक रहेगा चतूर्थी तिथी सुरू होगी 26 जुलाई 2022 को साम 6 बचकर 50 मिनट पर चतूर्थी तिथी खत्म होगी 27 जुलाई 2022 को रात्री 9 बचकर 10 मिनट पर